हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सब? स्वागत है सबको super engineer चैनल में। और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं एक फाइनेंशियल टॉपिक जो बहुत सारे लोगों का प्रॉब्लम है। कुछ लोग उसका सोल्यूशन ढूंढ के उनका आ, काम नहीं हो पाता है, तो थोड़ा बहुत मैं आपको इसमें हेल्प करने की कोशिश करूंगा और लाइव आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो वो टॉपिक है दोस्तों, अगर आपका PF अमाउंट EPFO में जमा है और आपका नौकरी चेंज हो जाता है तो आप उस PF अमाउंट के साथ क्या करेंगे, ठीक है। आइदर आप विड्रॉल करेंगे या फिर ट्रांसफर करेंगे, ठीक है। तो हम दो चीज देखेंगे और उसका कैसे विड्रॉल करना है, कैसे ट्रांसफर करना है, उसका पूरा डिटेल मैं आपको लाइव दिखाऊंगा अपने स्क्रीन में, Laptop स्क्रीन में। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कैसे EPFO PF अमाउंट के साथ डील करना है। ओके,
तो, तो दोस्तों ये जो PF की हम बात कर रहे हैं ये डील करता है EPFO. ये है employee provident for employee provident fund organisation of India, ठीक है। इसमें अगर आप नौकरी करते हैं तो नौकरी अगर आपका जो भी बेसिक प्लस डीए अमाउंट है, बेसिक प्लस डीए अमाउंट जि, जितना भी आपका बनता है टोटल, इसका आपका ट्वेल्व परसेंट एम्प्लॉय से कटता है, एम्प्लॉय, और ये जो बाकी जो ट्वेल्व परसेंट है ये एम्प्लॉयर देता है। ये कंपलसरी है, लेकिन इसमें एक कैच है, ठीक है। तो ये जो ट्वेल्व परसेंट एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है, इसको दो हिस्से में बांट देते हैं हम लोग। एक होता है eight point three three percent, एक होता है three point six seven percent. ये जाता है आपका PF में, ये जाता है आपका Pension में। ये जो Pension है इसको बोलते हैं हम लोग eps, ठीक है। तो ये Pension स्कीम जो है eps95 इसको बोलते हैं। ये जो स्कीम है इसके बारे में हम लोग थोड़ा बात करेंगे। तो लेट से अभी सपोज एक आदमी का बेसिक प्लस डीए होता है suppose ten thousand rupees, basic plus DA, ठीक है। तो इसमें से अगर टेन थाउजेंड रुपीज़ बेसिक होता है तो उसका सैलरी से बारह सौ रुपया एम्प्लॉयर एम्प्लॉय contribution जाएगा, और जो बारह सौ रुपया है employee contribution, employer contribution sorry, इसमें three point six seven percent that is तीन हज़-, तीन सौ सड़सठ रुपये, और ये होता है आपका आठ सौ तैतीस रुपये। ओके, तो ये कुल मिला के ये जाएगा आपका PF में, ये जाएगा आपका Pension में, ठीक है। तो कुल मिला के एक मंथली बेसिस पे एक आदमी का PF और eps इन दोनों में कितना डिपॉजिट हुआ दोस्तों, one five six seven rupees PF और eight thirty three rupees pension में डिपॉजिट होता जाएगा, जब तक इसका बेसिक प्लस डीए नहीं बढ़ता है। जैसे ही बेसिक प्लस डीए बढ़ेगा उसके हिसाब से वो परसेंटेज कैलकुलेट करके, ये परसेंटेज अमाउंट फिक्स है दोस्तों, ये परसेंटेज अमाउंट कुछ नहीं हो सकता, ये परसेंटेज फिक्स होके उतना अमाउंट जाएगा। लेकिन इसमें एक सीलिंग है। सीलिंग क्या है, ये जो 8.33% that's capped up to 1250 rupees max. That means let's say एक आदमी का बेसिक प्लस डीए, सपोज एक आदमी का basic plus DA, basic plus DA होता है सपोज एक लाख रुपए, ठीक है। तो एक लाख रुपए में तो बारह हजार उसका हो गया एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन और बारह हजार रुपया हो गया उसका एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन। बारह हजार एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन से तीन हजार छह सौ सत्तर रुपये और आठ हजार तीन सौ तैंतीस रुपये। पुराने कैलकुलेशन के हिसाब से ये अमाउंट और ये अमाउंट PF में जाना चाहिए और ये अमाउंट Pension में जाना चाहिए, लेकिन नहीं है। इसमें क्या है, ये जो अमाउंट है इसमें मैक्सिमम कैपिंग बारह सौ पचास रुपया ही Pension में जा सकता है। तो अगर ये दस हजार रुपया का है, अगर ये बेसिक एक लाख रुपया हुआ तो इसमें क्या होगा, PF अमाउंट कितना बनेगा दोस्तों, बारह हजार प्लस तीन हजार छः सौ सत्तर प्लस आठ हजार तीन सौ तीस के ऊपर, आठ हजार तीन सौ तीस से आप माइनस कर लेंगे हम लोग, आठ हजार तीन सौ तीस से हम लोग माइनस करेंगे ट्वेल्व फिफ्टी रुपीज़, तो ये हो जाएगा आपका, ठीक है, तो सात हज़ार अस्सी रुपये और हो गया ये बारह सौ पचास रुपये। तो ये अगर एक लाख रुपया एक आदमी का आ, बेसिक होता है तो ये टोटल कितना बन जाएगा दोस्तों, इतना अमाउंट उसका PF में जाएगा, ठीक है। ये टोटल कितना हो जाए, टोटल आपको इसको ऐड कर लीजिएगा जितना भी होता है, तो ये बारह सौ पचास जाएगा eps में, और ये जो अमाउंट है ये हो गया आपका उन्नीस हज़ार अस्सी प्लस तीन हज़ार छः सौ, उन्नीस हज़ार अस्सी प्लस तीन हज़ार छः सौ सत्तर रुपये, जीरो फाइव एट Twenty two thousand eight hundred fifty rupees. ये हो गया आपका PF अमाउंट, ये हो गया आपका PF और ये हो गया आपका eps अमाउंट, ठीक है। तो दोस्तों हम लोग क्या पिछले स्लाइड में क्या देखें, सपोज आदमी का बेसिक प्लस डीए, ये होता है PF, ये होता है eps, ठीक है। तो बेसिक प्लस डीए अगर दस हज़ार होता है तो आदमी का PF कितना गया दोस्तों, हम लोग कैलकुलेट किए थे, ये जाएगा आपका आठ सौ तैंतीस रुपये और ये हो जाएगा आपका one five six seven rupees, ठीक है। अगर एक आदमी का एक लाख होता है तो कितना जाएगा, जो मैं पिछले टाइप का कैलकुलेशन बताया उससे क्या जाएगा, इधर जाएगा बारह सौ पचास रुपये और इधर जाएगा बाईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये, ठीक है दोस्तों। तो अभी ये अमाउंट का होता क्या है, ठीक है, ये अमाउंट आपके हिसाब से डिपॉजिट होते जाएगा, होते जाएगा, होते जाएगा। इसके ये जो PF अमाउंट है इसमें आपको इंटरेस्ट मिलेगा जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिसाइड करेगा। सपोज इस साल का 8.5% है तो आपका जितना भी कॉर्पस है ये PF अमाउंट के ऊपर ये 8.5% आपका इंटरेस्ट मिलके ये आपका एक अमाउंट एक्यूमुलेट होते रहेगा। लेकिन eps में क्या है दोस्तों, ये 1250 1250 डिपॉजिट होते रहेगा। ये क्या है, आप जब retirement करेंगे, आप जब रिटायर हो जाएंगे, उसमें क्या होगा, आपको एक मंथली Pension मिलेगा। इसमें कैलकुलेशन है दोस्तों, इसमें होता है आपका basic plus DA last average basic plus DA into pensionable service years divided by 70। ये जो फॉर्मूला है दोस्तों, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया डिसाइड किया है। Last average basic plus DA, इसमें आपका last average plus basic plus DA मतलब ये लास्ट 60 मंथ्स का आपका जो भी retirement ईयर है, इसमें लास्ट अगर आप 60 साल में रिटायर हो रहे हैं तो 55 से 60 साल तक जो भी आपका बेसिक प्लस डीए जो भी आपका बनेगा उसका एवरेज ले लेगा ये इनटू पेंशनेबल सर्विस। अगर आप 21 में सर्विस चालू किए हैं तो आपको 39 होगा, लेकिन इसमें एक कैपिंग है, सब में कैपिंग लगा रखा है। इसमें एक कैपिंग है 35, इसमें एक कैपिंग है बारह हजार पाँच सौ, सॉरी इसमें एक कैपिंग है पंद्रह हजार रुपये, ठीक है।
तो अगर आपका मैक्सिमम जिन लोगों का ज़्यादा सैलरी है तो इन लोगों का मैक्सिमम कैपिंग तो पंद्रह हज़ार हो गया, ये हो गया थर्टी फाइव, ये हो गया सेवेंटी। तो अभी जो मैक्सिमम eps मिलेगा तो पंद्रह हज़ार into thirty five divide by seventy, इसमें अगर दो काटेंगे तो हो जाएगा सात हज़ार पाँच सौ रुपया। अभी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको मैक्सिमम Pension देगा eps स्कीम के चाहे, ठीक है। ये पहले कम था, ठीक है, अभी जो है इसको बढ़ा के सात हज़ार पाँच सौ किया है, उसके हिसाब से कंट्रीब्यूशन भी बढ़ाया है, ठीक है। हो सकता है कि इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आगे इंक्रीज करे तो इस, उस हिसाब से eps contribution भी इंक्रीज होगा, ठीक है। और ये जो PF अमाउंट है, ये PF अमाउंट आपका एक्यूमुलेट होते रहेगा, ठीक है। इंटरेस्ट के साथ आप उसको पार्शियल विड्रॉल भी कर सकते हैं बी, आ, आपके कुछ रिक्वायरमेंट के हिसाब से, या फिर अगर आ, आ, या फिर retirement के टाइम में आप उसको विड्रॉ कर सकते हैं। और ये जो Pension स्कीम है, ये Pension स्कीम आपको मैक्सिमम सात हज़ार पाँच सौ रुपया ही देगा पर मंथ, ओके। तो दोस्तों PF में जो भी अमाउंट जमा हो रहा है वो 8.5% इस इंटरेस्ट के हिसाब से, और eps में जो भी अमाउंट 1250 पर मंथ जाएगा वो आपको 60 इयर्स के बाद आपको पर मंथ आपको सात हज़ार पाँच सौ रुपया देगा Pension, ओके। सात हज़ार पाँच सौ eps के में Pension मिलेगा। अभी जो PF है इसमें लोग इन्वेस्ट क्यों करते हैं, ठीक है, अब हम PF के ऊपर कंसिडर करेंगे। eps के ऊपर अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो eps के ऊपर हम लोग कभी बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। अभी दोस्तों ये PF में लोग जमा क्यों करते हैं, जो PF है उसको बोलते हैं ई ई ई कैटेगरी, मतलब एग्जेम्प्टेड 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 कैटेगरी। इसका मतलब क्या है, जो भी आप डिपॉजिट करेंगे, ये होता है डिपॉजिट, ये होता है अर्निंग, ये होता है इंटरेस्ट, ये होता है विड्रॉल, ठीक है। जो भी आप डिपॉजिट करेंगे, डिपॉजिट ये आपका 80C के अंदर आपको टैक्स बेनिफिट मिलेगा। जो भी अर्निंग होगा इंटरेस्ट, वो भी आपको टैक्स फ्री है। जो आपका विड्रॉल होगा वो भी टैक्स फ्री है। तो इसको बोलते हैं exempted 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 category PF में। तो इसलिए मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, अपना PF को मैक्सिमाइज करने की कोशिश करते हैं और PF को क्या करते हैं, कभी-कभी वीपीएफ भी करते हैं। इसको बोलते हैं वॉलंटरी प्रोविडेंट फंड contribution. इसके ऊपर हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो ये अभी हम जान लेते हैं कि इसको बोलते हैं tax free, tax free, tax free, exempted, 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 okay. अभी PF जो हम विड्रॉल करेंगे, PF विड्रॉल में उसमें क्या क्लॉजेस है, क्या रूल्स है, उसके ऊपर थोड़ा बहुत डिस्कस करते हैं। अभी दोस्तों सपोज आपका PF में कुछ एक्स अमाउंट है, ओके, अभी PF अगर आप सपोज 21 साल में आप आ, काम करना चालू किए 60 इयर्स तक, ठीक है, तो जो भी आपका PF जमा होते जाएगा वो इंटरेस्ट के हिसाब से एक्यूमुलेट होते जाएगा, कुछ एक सम बनेगा। वो जो सम है वो आप उसको 60 इयर्स में जब अगर विड्रॉल करेंगे तो आपको वो बुढ़ापे में सहारा है, ठीक है। उसका विड्रॉल रूल्स पहले आ, समझ लेते हैं। अगर आपका ये कॉर्पस सपोज 50,000 से कम है, it's less than fifty thousand rupees, अगर आप विड्रॉल करते हैं, कंडीशंस टैक्सेबल और नॉट, अगर ये लेस देन 50,000 है, ठीक है, तो इसमें टैक्स नहीं है, ओके। अगर ये ग्रेटर देन 50,000 रुपीज है, अगर ग्रेटर देन 50,000 रुपीज है और आपका service period less than five years है, दैट इज टैक्सेबल. पहले तो टीडीएस कट जाएगा 10%, बाद में आपका प्लस टैक्स, ओके। अगर आपका विड्रॉल अमाउंट 50,000 से एबव है और आपका service greater than five years है तो ये टैक्स फ्री है, ठीक है। तो ये तीन कंडीशंस हैं। अगर आपका सर्विस कितना भी हो, नो बाउंड सर्विस है, ठीक है, ग्रेटर देन 50,000 है और आप उसको विड्रॉ कर रहे हैं at the time of retirement, that is tax free.
तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का वीडियो? मुझे ये उम्मीद है आपको इस वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा और कैसे आपको EPFO पोर्टल से, यूएएन पोर्टल से अमाउंट विड्रॉल करना है, अमाउंट ट्रांसफ़र करना है, Pension अमाउंट कैसे विड्रॉल करना है, आपको थोड़ा बहुत आइडिया मिला होगा। और अगर आपको इसमें कुछ डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, ठीक है। नहीं तो मेरा इंस्टाग्राम तो इस यूट्यूब वीडियो में अवेलेबल है, इंस्टाग्राम आईडी, उसमें आप डीएम कर सकते हैं। मैं आपको ज़रूर हेल्प करने की कोशिश करूंगा और पर्सनलाइज एडवाइस देने की भी कोशिश करूंगा, ठीक है। दोस्तों मैं आपको मिलता हूं मेरा अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।